सुबह प्रातः की जो हमारी करंट अफेयर्स की क्लास है, ये बात तो निश्चित तौर पर तय है कि यदि इस क्लास को आप कर रहे हैं तो करंट अफेयर्स से जुड़ी हुई आपकी समस्याएँ आने वाले एक दो महीने में ख़त्म हो जाएँगी। जो बच्चा भी दो महीने भी इस क्लास को कर लेगा, इसके बाद एक तो आदत बन जाएगी सुबह जल्दी उठने की और दूसरा करंट अफेयर्स जैसा सब्जेक्ट उसके लिए आसान हो जाएगा। मतलब इतने सारे टॉपिक आप पढ़ लेंगे तो करंट अफेयर्स आपके लिए बड़ी चीज़ नहीं रह जाएगी। पर एक जद्दोजहद से आप प्रतिदिन जो है गुजरते होंगे, जितने लोग यहाँ पे क्लास कर रहे हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ लोग तो ऑलरेडी पहले से ही चार बजे जगते थे, कुछ लोग चार बजे से पहले जगने वाले भी बच्चे हैं यहाँ पे, लेकिन कुछ लोगों ने अभी अभी शुरू किया है जगना। पहले वो सो के उठा करते थे नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, है ना, कुछ ऐसे भी थे जो जो है सात बजे, आठ बजे सो के उठते थे। तो सबका अपना अपना रूटीन था। मैंने आपका एक नया शेड्यूल बना दिया कि भैया पाँच बजे उठिए और साढ़े पाँच बजे से हम क्लास करेंगे। तो आप में से बहुत सारे लोग इस उपापो और जद्दोजहद से ज़रूर गुजरते होंगे कि आज काश आज क्लास ना करें, कल कर लें, कल पे टालें, इस तरीके के विचार आते हैं कि आज सो जाएं। ऐसा भी होता है क्या बहुत सारे लोगों के साथ? और बहुत सारे लोग ऐसे भी होते होंगे कि गुड मॉर्निंग लिख के चले गए। <laughs> तो देखिए, कोई आदत को बनने में समय लगता है, है ना। सबसे बड़ी बात यह है कि करंट अफेयर्स की क्लास तो आप कर रहे हैं, लेकिन उसमें जो जगने का टास्क है ना, वो भी अपने आप में साधारण टास्क नहीं है। आपको अभी तक जगने के लिए कोई रीज़न नहीं था, कोई कारण नहीं था। मैंने आपको एक कारण दे दिया कि सुबह उठते ही आपकी सबसे महत्वपूर्ण समस्या का समाधान करा दूंगा। समस्या आपकी करंट अफेयर्स है। तो सुबह जगना मतलब एक बड़ा टास्क बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा। और एक चीज़ और रहती है, सुबह सुबह जैसे जो कामकाजी घर में जो है हमारी बहनें हैं, काम करने वाली जो स्टूडेंट्स हैं, बच्चियां हैं, घरेलू महिलाएं हैं, तो उनके लिए बहुत बड़ा टास्क होता होगा, क्योंकि सुबह वो जल्दी उठती भी हैं और उनको बहुत सारे घर के काम भी करने होते हैं। कोई ऑफिस जा रहा है उसको नाश्ता बनाना है, और सबसे बड़ी चीज़ ये होती है खुद के लिए भी उनको मतलब एक बहुत बड़ा टास्क है, उनके पास सबसे बड़ा टास्क है। और मैं अभी जल्दी एक सेशन ज़रूर आप लोगों के लिए भी लाऊंगा कि आप लोगों को तैयारी में किस तरीके से अपने आप को जो है मैनेज करना होगा अपनी लाइफ को, ताकि आप जो है तैयारी को अच्छे तरीके से लेकर चलें। काफ़ी बार रिक्वेस्ट भी आई है, तो मैं एक सेशन ज़रूर आपके लिए लाऊंगा। लेकिन देखो, सुबह जगने का जो समय होता है ना, आप लोग एक काम किया करिए, जैसे मन में विचार आता है, है ना, अलार्म तो लगाते होगे पक्का, बहुत सारे लोग अलार्म लगाते होंगे, अब कुछ लोगों को अलार्म की ज़रूरत नहीं पड़ती होगी, है ना, क्योंकि जब लेट सोते हो, जैसे कई बार क्या होता है लेट सोते हैं तो फिर लेट जगने की फिर लेट जगने की आदत ही होती है। मतलब दरअसल मैं आपको सही बताऊं, लेट जगने के पीछे का जो रियल कारण है ना, वो आपका लेट सोना है, है ना। आप लेट जो है सोते हैं, वही बारह एक बजा देते हैं, दो बजा देते हैं, है ना। मैं आपको ही क्या कहूँ, कई बार मेरे साथ भी होता है कि जैसे कल जो है राज्यसभा में विधेयक पेश हो रहा था, तो मैं जैसे संसद के कोई भी महत्वपूर्ण सत्र होते हैं ना और जिसमें कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट बिल आते हैं, मैं उन्हें ज़रूर देखता हूँ। मतलब एक बहुत, और कल संविधान संशोधन विधेयक पारित हो रहा था तो कल आपको मैंने एक छोटा सा क्लिप और वीडियो भी साझा किया था। तो कल मैं बहुत टकटकी लगा के पूरा एक एक, क्योंकि जब संविधान संशोधन विधेयक पास होता है ना तो चूंकि ये दो तिहाई बहुमत से पारित होना था, उपस्थित और मतदान के दो तिहाई बहुमत से पारित होना था, तो जब राज्यसभा में हुआ था तब भी मैंने पूरा सेशन देखा था और ये कल ही जब हुआ है लोकसभा वाले को भी पूरा कंप्लीट देखा था, कल राज्यसभा वाले को देखा, तो कल काफ़ी लेट हो गया। मतलब मान लीजिए सोने में आपका वही साढ़े बारह से ज़्यादा टाइम हो गया था, साढ़े बारह तो बज ही गए थे, बारह बजे से पहले पहले बारह बजे तक शायद पास हो गया था कल बिल, है ना। तो इसके बाद क्या होता है कि फिर करंट अफेयर्स को लेकर के थोड़ा बहुत देखना पड़ता है, बट एटलीस्ट देखो एक चीज़ तय कर लो, है ना, कहीं ना कहीं पे हमें कुछ सिद्धांत बनाने पड़ेंगे, वैल्यू बनाने पड़ेंगे, नहीं तो फिर क्या होगा, डिसिप्लिन नहीं रहेगा। कोई फ़र्क नहीं पड़ता है यदि आप किसी कारणवश लेट हो जाते हैं। सुबह का यदि अपना शेड्यूल फिक्स कर लिया है ना, तो जब सुबह हुआ करे, पाँच बज जाया करें, घड़ी का अलार्म बज रहा हुआ करें, आप स्नूज करने जाया करें, उस समय बोला करें कि यार आज और पढ़ लेता हूँ, कल मैं सो जाऊँगा। अभी क्या होता है, आपके दिमाग में विचार ये आता है कि आज सो लेता हूँ कल पढ़ लूँगा। इसकी जगह पे जस्ट इसको रिवर्स कर दीजिए कि आज और पढ़ लेता हूँ कल सो लूँगा। सोने को कल में टाल दो, मतलब जो बैड हैबिट्स है ना, अभी क्या हो रहा है, गुड हैबिट्स को आप कल पे टालते हैं कि कल से करेंगे, है ना। अभी जस्ट रिवर्स कर देना है आपको, जस्ट रिवर्स कर दीजिए। अब क्या करिए, अपनी जो बुरी आदतें हैं उनको कल में डाल दीजिए। धीरे धीरे क्या होगा पता है, वो बुरी आदतें खत्म हो जाएंगी। अभी क्या हो रहा है, आप अच्छी आदतें आपको जो है रोक कर रखती हैं। और एक अच्छी आदत और आपको बताता हूँ, जब मेरी आप ये क्लास कर लेते हैं ना, क्लास करने के बाद आप खुले वातावरण में ज़रूर जाया करिए। खुले वातावरण में मतलब आसपास कोई पार्क हो तो और अच्छी बात है, छत है आपके पास तो छत में चले जाइए, छत नहीं बालकनी है तो बालकनी में चले जाइए, मतलब जहाँ पे शुद्ध ऑक्सीजन मिले आपको। देखो आप स्टूडेंट हो लेकिन स्वस्थ जीवन भी तो आपको जीना है ना। स्टूडेंट का मतलब ये थोड़ा ना है कि पता चला कि कुछ दिनों बाद दिमाग में डिप्रेशन लिए बैठे हुए हो, परेशान हुए करके बैठे हुए हो। तो थोड़ा सा हेल्दी दिनचर्या के लिए सुबह प्रातः का खुले वातावरण में जाना। मैं नहीं कह रहा हूँ कि बहुत कुछ करिए, वहाँ पे जा करके थोड़ा सा टहल ही लीजिए, आसपास कहीं हरी घास हो और उसमें टहलने को मिल जाए, फिर देखना अपनी प्रोडक्टिविटी। मतलब तीन चार महीने आप मेरी सुबह की क्लास, और एक तरीके से मैं बता रहा हूँ कि मैं एक बहुत बड़ी दवा लिख रहा हूँ आपकी तैयारी, आपके सिलेक्शन और आपके स्वास्थ्य सभी को लेकर के। और सुबह प्रातः का आपको पार्क में जाना। अभी क्या होता होगा, जैसे ही आपकी क्लास समाप्त वैसे ही आप तुरंत सो जाते होंगे। कुछ लोग ये भी करते होंगे, सोते हैं क्या? सुबह सोना नहीं है किसी भी तरीके से।
चलिए देखो, बहुत सारे लोगों के जीवन में सकारात्मक बदलाव भी आया है। दीक्षा शर्मा जी कह रहे हैं, सर, अगर अब तो अगर ना उठ पाए तो खुद पे गुस्सा आता है। गुस्सा नहीं करना है, शरीर का बायो क्लॉक अभी सेट हो जाएगा तो आप ऑलरेडी उठ ही जाएंगे, मतलब कोई दिक्कत नहीं होगी आपकी। हाँ चलिए, बहुत बढ़िया। मैं श्रीबा जी कह रही हैं, सर अब तो आदत पड़ गई है। वीरेंद्र कुमार जी कह रहे हैं, सर बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है अब पाँच बजे जगना। चलिए बहुत बढ़िया है। कुछ लोग अलार्म लगाते हैं लेकिन कुछ समय बाद अलार्म बन जाएगा, ठीक है, बॉडी अलार्म क्रिएट कर देगी आपके दिमाग में, अपने आप कुछ लोग उठते हैं। देखिए भाई, क्लास का टाइम तो साढ़े पाँच ही रहेगा, पाँच बजे अभी धीरे धीरे क्या होगा, क्योंकि मैं चार बजे का मेरी दिनचर्या है कि चार बजे मान लीजिए मैं उठता हूँ तो चार बजे के बाद मुझे प्रिपेयर होने में बॉडी को पूरी तरीके से, मैं पूरी तरीके से नहा धो करके आके क्लास लेता हूँ आपकी, है ना। सुबह की क्लास ऐसे नहीं रहती कि मैं आँखों को मीचते हुए आ जाऊँ। तो सुबह सुबह नहाना धोना, थोड़ा बहुत हल्का सा छोटा सा ब्रेकफास्ट, ताकि फिर पूरी एनर्जी के साथ आपको पढ़ा सकूं। देखो, सबसे पहले खुद स्वस्थ रहना पड़ेगा। जब तक मैं स्वस्थ नहीं रहूँगा तो फिर मैं आप लोगों को इतना बोल रहा हूँ, है ना, मैं ही बीमार घूम रहा हूँ, बीच बीच में चपेट में भी आ जाता हूँ कई बार, लेकिन फिर भी मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि मेरी दिनचर्या बहुत शानदार रहे, समय पे खाना पीना और चीज़ें रहें। बहुत मैनेज करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मेरे पास सबसे बड़ा टास्क पढ़ाई है। मतलब पढ़ाई के अलावा मेरा कोई दूसरा बड़ा टास्क नहीं है। मैं पूरा दिन 24 घंटे सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे रहता हूँ और ये मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। मतलब आप लोगों के साथ जो मैं पढ़ाता हूँ, मैं आपको सही बताऊँ कि इसकी कोई कीमत नहीं है मेरे लिए। मैं बहुत खुश होता हूँ। जिस दिन नहीं पढ़ा पाता या कारणवश किसी कारणवश छुट्टी ले लेता हूँ ना, उस दिन आप सोच नहीं सकते मैं बहुत तकलीफ़ में रहता हूँ। लेकिन जिस दिन मैंने क्लास ले ली इत्मीनान से और फिर सोचे, मेरे मन में इतना उत्साह रहता है कि चलो मैंने आप लोगों को बहुत कुछ दे दिया। तो बहुत अच्छी चीज़ मुझे लगती है ये। चलिए तो चलिए आप लोग अच्छे से बस सुबह उठा करिए, डरिए मत, धीरे धीरे आदत बन जाएगी। जीवन में कुछ आदतें आप नहीं पहले विकसित कर पाए तो कोई ना कोई माध्यम और कारण बनता है। आपकी सुबह की करंट अफेयर्स की क्लास एक बहुत बड़ा कारण बन रही है आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए। तो आप सभी इस बदलाव को जिए, है ना, और इसका स्वागत करिए। जीवन में बदलाव बहुत कम मौके आते हैं, है ना। चलिए।